Hello all and welcome to RecognitionIAS. Last week में हम लोगों ने Geomorphology के सेक्शन को डिस्कस किया था। Paper 2 में ऑलरेडी और Paper1 के ह्यूमन Geography में हम लोगों ने आंसर राइटिंग सेशंस ले रखे हैं, जिससे कि आपको एक आइडिया लग गया होगा कि आखिर में जो ह्यूमन Geography है या फिर IndianGeography है उसके आंसर्स कैसे लिखने हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही होता है कि आपको कंटेंट जानने के बाद उस कंटेंट को यूज़ कैसे करना है अपने आंसर में, ये स्किल डेवलप करना। इसी तरीके से हम लोग Geomorphology और Paper1 में भी फिजिकल Geography में जितने भी सेक्शंस हैं उन सबको भी देखेंगे कैसे उसे यूज़ करना है हमें अपने आंसर राइटिंग प्रोग्राम में। तो फटाफट शुरू करते हैं। जो क्वेश्चंस हम लोगों ने लिए हैं वो सेशन के दौरान में ही जो आप लोगों को क्वेश्चंस दिए जाते थे उसी को लिया गया है। क्वेश्चन की क्वालिटी ग्राउंड लेवल से फिर उसके बाद से अप करते जाएंगे। फटाफट शुरू करते हैं। Let us start, let us complete and let us crack. But before that these are our contact details. Now these are the questions. यहां पर जो फर्स्ट क्वेश्चन है, discuss the interior of the earth on the basis of rigidity and strength of the layer. अब देखिए यहां पर क्वेश्चन जो है वो इंटीरियर ऑफ the earth से रिलेटेड है, लेकिन इसी को आगे जोड़ दिया गया है rigidity and strength of the layer से। इसका मतलब होता है this is mechanical differentiation. Actually this is mechanical differentiation. अब कई लोग ये कह सकते हैं कि इस तरीके का कंटेंट तो हमने पढ़ा नहीं है। सी द थिंग is कि आजकल क्वेश्चन में UPSC के पेपर में आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस नहीं मिलेंगे। These are very easy type of questions, बस आपको थोड़ी सी ट्विस्टिंग कर दी गई है क्वेश्चन में। तो यहां पर जनरली फिजिकल Geography के साथ में ऐसा हो रहा है कि इसे थोड़े से साइंटिफिक लैंग्वेज के साथ में या फिर साइंटिफिक कीवर्ड के साथ में जोड़ करके फिर क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो आपको कुछ नहीं करना है, you just have to think. आपको ये केवल और केवल सोचना है कि आखिर में रिजिडिटी और स्ट्रेंथ का पहले तो मतलब क्या होता है, ये पहला आपका स्टेप होना चाहिए। सेकंड स्टेप होना चाहिए कि आपने इस रिजिडिटी एंड स्ट्रेंथ से रिलेटेड क्या कोई चीज पढ़ी है या नहीं पढ़ी है। और उसके बाद से आपको जितने भी आपने जहां पर भी आपने रिजिडिटी और स्ट्रेंथ जो कि इंटीरियर ऑफ the earth से रिलेटेड अगर आपने पढ़ा हुआ है तो उसे उस कंटेंट को आपको गैदर करना है। जैसे आप एग्जाम लाइक एनवायरनमेंट में कैसे अपने आप को डेवलप करेंगे, सेम टाइप ऑफ यहां पर भी डिस्कस किया जा रहा है। जैसे आपने क्वेश्चन पढ़ लिया, now first step ये कहता है कि you have to identify. Identify आपने कर लिया है कि इंटीरियर के बारे में पढ़ाई करनी है और मैकेनिकल डिफरेंशिएशन है।
रिजिडिटी और स्ट्रेंथ का मतलब ये होता है कि कोई भी लेयर या कोई भी मटेरियल कितना ज़्यादा वो ब्रिटल है या कितना ज़्यादा वो डक्टाइल है, यानी उसकी स्ट्रेंथ क्या है। हम लोगों ने डिस्कशन के दौरान में कई बार मैंने आप लोगों को एक कर्व बताया हुआ है, स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व, जहां पर मैंने इस तरीके से रप्चर और यील्ड के बारे में बताया है कि this is yield point and this is here rupture point. ये एक्चुअल में स्ट्रेंथ ही है and this is actually material strength, या इसी को आप मैकेनिकल स्ट्रेंथ भी बोल सकते हैं। तो आपको एक आइडेंटिफिकेशन हो गया कि नाउ हमें जो भी बातें करनी है वो बेसिकली इस रिजिडिटी और स्ट्रेंथ से रिलेटेड बात करनी है, मतलब कि हमें सॉलिड, लिक्विड एंड सॉलिड वाला जो मटेरियल होता है केवल उसी के बारे में बात करना है। This is the content here. Second thing है कि आपको ये सोचना है कि आखिर में ये सारा सिस्टम आपने कहां कहां पर पढ़ा हुआ है। तो आपने पढ़ा है इसे क्रस्ट के दौरान में, फिर एस्थेनोस्फीयर के दौरान में, फिर मेंटल के दौरान में और फिर अल्टीमेटली कोर के दौरान में। यहां पर आप लोगों ने मैकेनिकल डिफरेंशिएशन के बारे में पढ़ रखा है। तो आपको कंटेंट तैयार हो गया आपके पास। अब आपको क्या करना है, केवल और केवल आपको आंसर राइटिंग कर लेनी है। इस तरीके को आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अभी यहाँ पर टाइम लग रहा है, लेकिन जब एक बार प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपके दिमाग में ऑटोमेटिकली ये स्ट्रक्चरिंग, ऑटोमेटिकली ये जो एल्गोरिदम है वो अपने आप काम करना शुरू कर देगा और आपको किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी और टाइम वेस्ट भी नहीं होगा। It will at max it will take thirty second to one minute, otherwise आपको ये सारी चीज़ें अपने आप क्लिक होते आएंगी। And these are neurons based, आपके दिमाग में ऑलरेडी पड़ा हुआ है and it will certainly connect with each other और फिर आराम से आप आंसर राइटिंग कर लेंगे। जैसे for example how will you write it, सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन लिखेंगे। इंट्रोडक्शन में आप क्या करेंगे, इंट्रोडक्शन में आप स्टार्ट कर सकते हैं कि यहां पर डेंसिटी डिफरेंशिएशन का काम यूज कर सकते हैं, because interior of the earth से रिलेटेड है और यहां पर थोड़ी सी मैकेनिकल स्ट्रेंथ के बारे में है। तो you can start from the theory of nebular hypothesis. आप इसे ये कह सकते हैं कि जो अर्थ है, अर्थ वॉज एक समय पे ये, ये भी जो होता है हॉट प्लानिट के रूप में था, लेकिन ये नेबुलर हाइपोथेसिस हुआ और इस नेबुलर हाइपोथेसिस के दौरान में चीजें जो होती हैं कूल होती गई। कूल होने के कारण से फिर यहाँ पर डेंसिटी डिफरेंशिएशन हुआ और इस डेंसिटी डिफरेंशिएशन के दौरान पे यहाँ पर लेयरिंग स्टार्ट हो गई। बेस्ड ऑन this layering यहाँ पर दो तरीके की लेयर बनती गई, एक थी जो डक्टाइल मटेरियल थी या फिर ब्रिटल मटेरियल था। इन दोनों के बारे में आप आगे जाकर के इसी को कंसीडर कर देंगे कि one was the solid in nature and second was liquid in nature. Not exactly liquid, it is actually semi solid.
This is semi solid. यहाँ पर अगर आप लिखना चाहें तो हेराल्ड जेफरी का भी नाम लिख सकते हैं। This is Harold, Harold Jeffrey, ठीक है। तो यू कैन स्टार्ट दिस। अब इसके बाद से आप एक फ्लो चार्ट तुरंत बना दीजिए। This is flow chart. Flow chart में आप दिखा दीजिए यहाँ पर कि आखिर में इंटीरियर ऑफ the earth को लेकर के कौन-कौन सी थ्योरीज हैं। क्लियर? तो थ्योरीज को आप बता दीजिए। Number of theories you have already studied like Edward Swiss model या फिर जो है हेराल्ड जेफरी मॉडल। तो आपके पास थ्योरीज ऑलरेडी आप जान रहे हैं कि there are certainly two to three theories. नाम लिखना है और उसके की पॉइंट्स लिखने हैं, सिंगल लाइन की पॉइंट। क्लियर? अब इसके बाद से आप आ जाइए इंटीरियर ऑफ the earth को स्टडी करना। कैसे करेंगे? आप यहां पर लिखना शुरू कर देंगे कि earth has layered structure, earth has layered structure where layers are classified या categorized according to its characteristics. These layers can be found in different, uh, format like crust, mantle and core. अब इसके बाद से आप क्रस्ट के बारे में हेडिंग लिख करके you will start describing the crust. यहां पर आपको ध्यान ये रखना है कि इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज के बारे में आपको बताते रहना है। अब इसमें फिर से आपको क्लासिफिकेशन मिल जाएगा कि ओशियानिक क्रस्ट है या कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है। क्लियर? अब इसके बाद से आप आ जाएंगे एस्थेनोस्फीयर के बारे में, सिमिलरली मेंटल के बारे में, सिमिलरली कोर के बारे में। तो this is how you will write the answer. यहां पर जो आपके कीवर्ड रहेंगे वो फिजिकल प्रॉपर्टी से रिलेटेड रहेंगे। फिजिकल प्रॉपर्टी का मतलब क्या हो गया, जैसे सॉलिड नेचर या सेमी सॉलिड नेचर होना चाहिए। जो भी यहां पर डिसकंटिन्यूटी के बारे में आप बात करेंगे वो बताएंगे आप फेज चेंज का नाम लेकर के। इसके अलावा आप यहां पर ब्रिटल एंड डक्टाइल मटेरियल इसके बारे में बता सकते हैं। क्लियर? यहां पर आप टेम्परेचर चेंज नहीं बोलेंगे, यहां पर आप फेज चेंज बोलेंगे, because the question is more और less, uh, inclined towards rigidity and strength. Clear? तो इस तरीके से आप इस पूरे के पूरे आंसर को लिखेंगे। यहां पर जो क्वेश्चन है और क्वेश्चन की जो लैंग्वेज है बेसिकली वो आपके कीवर्ड पे डिपेंड करती है कि आपने कौन-कौन से कीवर्ड चुनना है। जैसे यहाँ पर मैकेनिकल स्ट्रेंथ या मैकेनिकल डिफरेंशिएशन के बारे में है तो जितने भी वर्ड्स आप यूज करेंगे वो फिजिकल वर्ड्स यूज करेंगे, फिजिकल geography के और फिजिक्स के वर्ड यूज करेंगे। वही अगर आपको दूसरे क्वेश्चन में अभी हम लोग देखेंगे तो अलग अगर टर्म मिलेगा तो आपके कीवर्ड बदल जाएंगे। तो this is certainly the examiner is, uh, um, asking about. तो यहाँ पर बेसिकली एक्सपेक्ट किया जाएगा आपसे कि थोड़ा सा आप इस तरीके से आंसर लिखेंगे। फ्लो चार्ट के साथ साथ यहाँ पर एक और आप इसका जो डायग्राम है उस डायग्राम को भी बना दीजिए, आपको अगेन एक्स्ट्रा मार्क्स मिल जाएंगे।
तो फिजिकल geography में देखिए दो ही बड़ी हर्डल होती है, एक क्वेश्चन को डिसिफर कर पाना कि आखिर में लिखना क्या है, और दूसरा कीवर्ड का सिलेक्शन। इन दोनों को आप सॉल्व कर सकते हैं प्रैक्टिस के साथ साथ और थोड़ी सी कंटेंट इनरिचमेंट के साथ साथ। आपको थोड़ी सी कंटेंट इनरिचमेंट करनी होगी, थोड़ा सा आपको और एक्स्ट्रा बुक्स पढ़नी होंगी, थोड़ा सा आपको फिजिक्स की नॉलेज भी होनी चाहिए इस पूरे के पूरे क्वेश्चन को लिखने के लिए। देखिए कई सारे लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि आंसर मैं लिख दूंगा। देखिए आंसर लिखना कोई बड़ी बात नहीं होती है, आंसर लिखना इज़ वेरी इजी टास्क। आप कुछ भी भरने भरते जा रहे हैं यूनिवर्सिटी एग्जाम में, जैसे आपने कॉपीज देखी होंगी अगर, तो वहाँ पर कुछ भी लिखते जाते हैं। यहाँ एग्जाम में ऐसा नहीं होता है। एग्जाम में आपको बहुत ही सेलेक्टिव राइटिंग करनी होती है और वो सेलेक्टिव राइटिंग प्रिसाइज राइटिंग होनी चाहिए, मतलब एकदम आपको to the clear, to the point and question oriented आपको सिलेक्शन करनी है। केवल और केवल इसी की तो आ, आपको प्रैक्टिस करनी है। तो यही पूरी की पूरी प्रैक्टिस बेसिकली आपको इस आंसर Writing Session के दौरान में करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है discuss the details of interior of the earth, also point its properties. अब यहां पर देखिए कहीं पर भी कोई भी स्पेशल चीज नहीं है, सिंपल क्वेश्चन है। सिंपल क्वेश्चन में आपको केवल और केवल ये बोल दिया गया है कि आप इंटीरियर ऑफ the earth के बारे में आपको बताना है। कहीं पर ना तो आपको फिजिकल प्रॉपर्टी या केमिकल प्रॉपर्टी या फिर टेम्परेचर ओरिएंटेड, प्रेशर ओरिएंटेड, मतलब कहीं पर भी आपको कोई एज सच स्पेशल कंटेक्स्ट नहीं दिया गया है। तो this is, this is actually simplest question और कुछ नहीं करना है आपको। जो भी आपने कंटेंट अभी तक लिखा हुआ है, you can start from the nebular hypothesis. Nebular hypothesis को आप बताते हुए आगे बढ़ेंगे। फिर उसके बाद से आप एक फ्लो चार्ट अगेन बना देंगे। इस फ्लो चार्ट में आप बेसिकली जितने भी इंटीरियर ऑफ the earth को लेते हुए थ्योरीज हैं उनको आप डिस्कस कर देंगे। फिर आप क्रस्ट मेंटल कोर को डिस्कस कर देंगे। This is crust, mantle and core. साथ ही साथ में इनका एक डायग्राम आप बना देंगे। यहां पर आप डिसकंटिन्यूटी को भी इक्वली फोकस करेंगे, तो डिसकंटिन्यूटी के बारे में भी आप बता देंगे। जितने भी तीनों चारों डिसकंटिन्यूटीज हैं उनके बारे में आप बना दीजिए और फिर अल्टीमेटली आप यहाँ पर कंक्लूड कर दीजिए कि यहाँ पर we have, uh, uh, we have now developing and researching in this field कि अगर कोई और भी नई लेयर अगर आती है तो हमें ये पता लग जाएगी। तो this is quite simple question और वही स्ट्रेट फॉरवर्ड आपका आंसर भी हो जाएगा। तो यहाँ पर ज़्यादा कुछ डिस्कस करने को नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे तो देखिए discuss the interior of earth in terms of temperature anomaly. इस क्वेश्चन को या फिर कह लीजिए इस टॉपिक को बेसिकली इंटेंशनली लिया जा रहा है क्योंकि यहां पर तीन क्वेश्चंस हम लोगों ने देखे इंटीरियर ऑफ the earth को लेकर के। एक देखा जहां पर स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन था, केवल आपको अपने कंटेंट लिखते आने हैं। दूसरा क्वेश्चन हम लोगों ने देखा जो मैकेनिकल, मैकेनिकल प्रॉपर्टी को लेकर के था, या फिर मैं ये बोलूं कि मटेरियल प्रॉपर्टी को लेकर के था। और थर्ड क्वेश्चन यहां पर लिया गया है टेम्परेचर एनोमली को लेते हुए। एनोमली का मतलब होता है डिफरेंस, क्लियर? अब यहां पर टेम्परेचर डिफरेंस को लेकर के क्वेश्चन है। आपको यह पता है, अगेन आप क्या करेंगे, we have steps. First step क्या होता है, आइडेंटिफाई करना। तो आपने यहां पर आइडेंटिफाई कर लिया कि हमें टेम्परेचर डिफरेंस के बेसिस पे आंसर लिखना है। स्टेप टू हमारा क्या है, स्टेप टू हमारा है कि you have to brought all the concepts, जो भी आपने कंसेप्ट्स पढ़े हुए हैं पूरी geography के दौरान में, कौन-कौन से concept interior of the earth से रिलेटेड है और टेम्परेचर ओरिएंटेड है। तो आपको पता है कि अगेन यहाँ पर नेबुलर हाइपोथेसिस को लेकर के आ सकते हैं, और साथ ही साथ में हमें यह बताना होगा कि जो क्रस्ट है या फिर अंदर मेंटल है या फिर अंदर जो कोर है, ये बेसिकली टेम्परेचर के ही बढ़ते हुए डिफरेंस है। तो this is temperature. इसके अलावा हम ये कह सकते हैं कि जो क्रस्ट है वहां पर जो टेम्परेचर इंक्रीज होता है वो बहुत ही ग्रेजुअल होता है, this is gradual. लेकिन जैसे जैसे हम आगे आते हैं वैसे ही ये ड्रास्टिक हो जाता है, और अंदर के बारे में तो हम आइडिया भी नहीं लगा सकते हैं कि आखिर में टेम्परेचर कितना ज़्यादा तेजी से बढ़ रहा है। Like 6000 temperature can be found in the interior of the earth. तो यहाँ पर हमें सारा आइटम पता चल गया। Now I have to package this, मुझे ये पैकेज कर देना है ताकि मेरा आंसर तैयार हो जाए। तो अगेन इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन की शुरुआत अगेन आप यहाँ पर भी नेबुलर हाइपोथेसिस से कर सकते हैं। देखिए नेबुलर हाइपोथेसिस एक ऐसी हाइपोथेसिस है जहां पर प्रेशर ओरिएंटेड, टेम्परेचर ओरिएंटेड या फिर मैकेनिकल स्ट्रेंथ ओरिएंटेड हर एक चीज को डिस्कस किया गया है। तो you can certainly use this hypothesis for introduction of the question. कोई भी अगर इंटीरियर ऑफ the earth से रिलेटेड क्वेश्चन आती है तो। अब इसके बाद से आप बॉडी पे आ जाएंगे। बॉडी में आप ये बताएंगे कि देखिए हेराल्ड जेफरी ने जो इंटीरियर ऑफ the earth की स्टडी की थी वहां पर इन्होंने थर्मल कॉन्ट्रैक्शन के बारे में बात किया था। थर्मल कंट्रैक्शन जैसे ही आएगा you have to write actually Harold Jeffrey. अब यहां पर आपको बता देना है थर्मल कॉन्ट्रैक्शन, और बेसिकली यहीं से आपको स्टार्ट भी करना होगा because this is thermal, this is temperature oriented. यहां पर आप बताएंगे इंटीरियर ऑफ अर्थ के बारे में कि देखिए this is the suppose crust, यहां पे क्रस्ट मान लेते हैं। क्रस्ट में भी हमारे पास दो तरीके की आ जाती है, एक होती है जो कॉन्टिनेंटल होती है, सेकंड जो होती है वो ओशियानिक होती है। यहां पर हमारा जो मेन फोकस होगा, जो कीवर्ड्स होंगे वो टेम्परेचर ओरिएंटेड होंगे, जैसा कि ऑलरेडी मैंने आपको क्लास, अ, क्वेश्चन नंबर वन में ही बताया है। कॉन्टिनेंट में आप बताएंगे देखिए यहाँ पर जो मटेरियल है वो बेसिकली कूलेस्ट मटेरियल है, this is coolest material, और ये कूलेस्ट मटेरियल होने के कारण से यहाँ पर सिलिका की अधिकता पाई जाती है, this is silica rich material. Second जो होती है यहाँ पर ये रिलेटिवली हॉट होती है and this is relatively less silica, मतलब यहाँ पर थोड़ी सी लिक्विड सिलिका होती है जिसके कारण से इसकी फ्लो बनी होती है, और फ्लो के कारण से ही ये जनरली डेंस ज्यादा होते हैं।
Getting the point कैसे आपको लिखना है? तो you have to modify your answer, थोड़ा सा आपको आंसर डिफरेंट करना है, एक ऐसे सोल्यूशन में आपको अपने आंसर को ढाल लेना है जो क्वेश्चन को डिमांड कर रहा है। लाइक सपोज, आपसे कोई वनीला फ्लेवर मांग रहा है तो you will, you have the same solution but you will certainly mix some vanilla, vanilla flavour in your solution. Similarly अगर कोई स्ट्रॉबेरी कह रहा है तो स्ट्रॉबेरी आप मिक्स कर देंगे। तो that is the thing एक तरीके से कि आप एक तड़का लगा देना है आपको आंसर में बस। Okay, now second thing, mantle पे आ जाएंगे आप। मेंटल में भी आप तीन पार्ट में डिवाइड कर देंगे कि this is upper upper mantle, फिर upper mantle, then inner mantle. All these are categorized according to the temperature, and, uh, this temperature is certainly giving it a different shape and different nature of the layer. Because of this temperature difference and the phase change, there are discontinuities within this mantle and between mantle and crust. तो ये भी अगेन आप डिस्कस कर देंगे। Ultimately you will get into the core thing. और कोर के लिए अगेन आप दो चीज़ों के बारे में बता देंगे कि जो आउटर कोर है और जो इनर कोर है। यहाँ पर आप एक पॉइंट, सिंगल पॉइंट और सिंगल लाइन केवल लिख सकते हैं कि because of this, uh, temperature difference and, uh, pressure difference there is a relative motion between the interior of the core and outer core, and that is why we are getting Earth's geomagnetism. Single line आप लिख सकते हैं क्योंकि देखिए question is not asking about that, but it has a temperature as a component, so you can use this line to just introduce this magnetic property because that is also related with the interior of the earth and temperature anomaly. Getting the point? Okay, so यहाँ से आप चीज़ों को लिख देंगे and, uh, certainly you will, uh, conclude your answer कि यहाँ पर जो सिस्टम होती है वो टेम्परेचर के अकॉर्डिंग में हम लोग बोल सकते हैं, nebular hypothesis is, uh, justifying that thing. Clear? तो एज सच यहाँ पर कुछ खास कंक्लूजन बन नहीं रहा है क्योंकि देखिए यहाँ पर डिस्कस टाइप की चीज़ है and you have to write all the terms, all the technical details of interior of the earth. कहीं पर भी यहाँ ना आपको जस्टिफाई करनी है और ना कहीं पर आपको ज-, एक जजमेंट पास करनी है। तो this is quite easy question. Motive of taking this question is just to give you an idea how to write according to the keyword and in the context of the question. Clear? Next question देखेंगे अगर तो next question is discuss the mechanism of development of volcanoes. Again काफी इजी क्वेश्चन है। अब देखिए वोल्केनो के बारे में, वोल्केनो को लेने के पीछे क्वेश्चन यह है कि फर्स्ट क्या करना है आपको, वोल्केनो को आपको डिफाइन कर देना होगा। क्लियर? अभी वोल्केनो में केवल और केवल आप ये नहीं बताएंगे कि volcano due to plate tectonics, आपको हमेशा ये ध्यान में भी रखना है कि we have one more type of volcano that is hot spot. Clear? यहां पर आप जो है इस वोल्केनो को आप डिफाइन कर लीजिए कि the magma which is there in the interior of the earth, it, uh, it is under high pressure and high temperature, and that is why it is always looking for a fault so that it can release its, uh, pressure and temperature. Clear?
सेकेंड थिंग, अब आ जाएंगे वोल्केनो की टाइप में आ सकते हैं, या फिर आप मैकेनिज, मैकेनिज्म के बारे में पूछा गया है तो आप यहाँ पर इसकी थोड़ी सी प्रॉपर्टीज़ को भी बता दीजिए। प्रॉपर्टीज़, प्रॉपर्टीज़ का मतलब यही है कि आपको आखिर में ये जो वोल्केनो है ये कितने टाइप के या फिर कह लीजिए किस किस तरीके से मिलेंगे। तो you will write here, क्या क्या लिख देंगे आप, एक तो कंपोजिट लिख सकते हैं, this is composite type of volcano, और इसकी प्रॉपर्टी ही लिखनी है आपको कि यहाँ पर ग्रेनाइट की जो ग्रेनाइट रहेगा वो ज़्यादा रहेगा, एंड because of this यहाँ पर ये कोनिकल शेप में होंगे, conical shape, and these are very violent in nature. Clear? मैं कहूँगा कि एक केवल और केवल आप टेबल बना दीजिए जहां पर ये प्रॉपर्टी आप लिख रहे हैं। Okay, one second. Second thing आप बता देंगे यहाँ पर लाइक, uh, डूम शेप्ड, थर्ड आप बता सकते हैं शील्ड, और लास्ट में आप बता सकते हैं यहाँ पर जो शीट वोल्केनो होते हैं, शीट वोल्केनो। क्लियर? तो यहाँ पर इनकी प्रॉपर्टीज के बारे में आप बता दीजिए और इस तरीके से यहाँ पर आप सिस्टम बना देंगे। अब आप आ जाइए इसके मेन मैकेनिज्म की तरफ में। मेन मैकेनिज्म, अब आपको क्या करना है, एक फोटो बना देनी है। This is suppose crust and this is crust, और अंदर में ये हो गई आपकी मेंटल। यहां पर आप इस तरीके से दिखा दीजिए convection current. Make sure convection current को आपको जोन नहीं बताना है, क्योंकि जोन के बारे में अभी तक कोई भी आइडिया नहीं है कि ये मेंटल से स्टार्ट हो रहा है, एस्थेनोस्फीयर से स्टार्ट हो रहा है, कहां से स्टार्ट हो रहा है। तो आपको इन सब फिगर्स में थोड़ा सा काफ़ी सावधानी बरतनी होगी कि आखिर में हमें कोई जोन नहीं दिखाना है। तो आप एक रफ फिगर बनाइए हमेशा। Clear? In fact you can draw like this कि इससे आइडिया ना लग पाए कि आखिर में मेंटल कहाँ है, because this is mantle, this is also mantle, ये भी मेंटल, सॉरी this man, ये भी मेंटल ही है। क्लियर? तो अब यहां पर आप यहां दिखा सकते हैं कि high pressure high temperature, this is high pressure and high temperature. अब ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी हो गया कि यहां पर क्या है। लिखना चाहें तो यहां पर भी आप लिख सकते हैं कन्वेक्शन करेंट्स। अब इसे आपको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है क्योंकि क्वेश्चन ऑलरेडी मतलब कि जो आपका डायग्राम है ये एक्सप्लेन कर रहा है चीजों को। यहां पर आप बता सकते हैं कि volcanoes are formed, volcanoes are formed because of high pressure and high temperature, but this high pressure and high temperature develop because of certain parameters या certain type, certain causes. उसमें आप बता सकते हैं एक कॉज प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी का, और इस प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी के बारे में आप बता दीजिए कन्वर्जेंट बाउंड्री, डाइवर्जेंट बाउंड्री दोनों के बारे में। क्लियर? सेकंड थिंग आप आ जाइए हॉट स्पॉट के बारे में, हॉट स्पॉट को भी आप डिस्कस कर दीजिए। क्लियर? तो यहां से इन दोनों के बारे में जब आप डिस्कस कर देंगे फिर अल्टीमेटली आप बता देंगे कि still there are some more points and some more reasons because of which volcanoes are getting developed. और ये क्या होते हैं इसके बारे में अभी भी रिसर्च हो रही है। This is a topic of research जहां पर अभी भी चीजें चल रही हैं, because we, uh, according to the J K Ham theory जो सरफेस ऑफ the earth है वो कांस्टेंट नहीं है, और ये कांस्टेंट न होने के कारण इसकी जो लेयर्स हैं वो बेसिकली बढ़ते आ रही हैं, जो कि जिसका one of the cause volcano है, and that is the area from where research is going on, and we are still looking for a new type of volcano and new type of mechanism of development of volcano. तो इस तरीके से आप इस पूरे के पूरे आंसर को कंक्लूड कर सकते हैं। अगर आपको देखिए, देखिए फिजिकल geography में जितने भी टॉपिक्स हैं वो बेसिकली रिसर्च का ही एक एरिया है, तो आप अपने आंसर को कंक्लूड अगर करना चाहते हैं तो इस रिसर्च के थ्रू भी कर सकते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो देखिए Taylor's theory of displacement led to development of Wegener's continental drift theory, comment. तो ये भी एक तरीके से काफी इजी क्वेश्चन है। आपको यहां पर यह ध्यान में रखना है कि हम लोगों को बात करनी है कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी की। तो यहां पर आप बता देंगे, सबसे पहले आप स्टार्ट करिए, ओके अगेन स्टेप वन पे आ जाइए। स्टेप वन में आपको आइडेंटिफाई करना है। आपने आइडेंटिफाई कर लिया कि यहां पर बेसिकली कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट के बारे में बात करनी है, continental drifting. Clear? Step two पे आप आ जाएंगे, आपको लिंकिंग करनी है, कंटेंट। कंटेंट लिंकिंग कैसे करेंगे? यहां पर है Taylor theory. Taylor's theory, Taylor's theory ने बताया था डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट ऑफ कॉन्टिनेंट्स या फिर डिस्प्लेसमेंट या फिर movement of continents. This is movement of continents, और इसको आपको लिंक कर देना है ग्लोबल कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट से, ग्लोबल कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट जो कि दिया गया है वेगेनर के द्वारा। क्लियर? तो this is how you have to package. कैसे आप पैकेज करेंगे? स्टार्ट करेंगे अगेन इंट्रोडक्शन से। This is introduction. आप बता दीजिए यहां पर कि the world is always changing, the territories and the boundaries of the continent are changing, and this change led to development of new type of landform and new phenomena under geological and geographical condition. अब यहां पर आप बता देंगे the theory या फिर the research for this drifting of the continent या फिर movement of the continent और the development of the landform are being discussed by various geographers. और फिर अल्टीमेटली आप यहां पर एक फ्लो चार्ट बना देंगे। फ्लो चार्ट बनाने के बाद आप फिर अगेन हेरल्ड जफरी से स्टार्ट करेंगे, हेरल्ड जाफरी, ठीक है। यहां से आप चीजों को बताना थोड़ा सा शुरू करिए और डिस्कस करना शुरू कर दीजिए। डिस्कस करने के बाद फिर आप आ जाइए आगे टेलर के पास में। This is Taylor. Taylor के पास में आ जाइए, टेलर से फिर आप चीजों को डिस्कस करना शुरू कर दीजिए।
और फिर उसके बाद से आप आ जाइए वेगनर के बारे में। वेगनर से अगेन आप इसको बारे में बताइए, इनको डिस्कशन करिए and then ultimately complete your answer. Clear? Ultimately you have to just package this thing कि टेलर की थ्योरी वेगनर की थ्योरी को साथ में कंबाइंड थी और इनको ही बेसिकली बताया गया था। क्लियर? तो इस तरीके से आपको चीज़ों को फिक्स करना है, इस तरह से चीज़ों को आपको बताना है। आगे अगर देखें, next question is discuss the type of fault present in the Himalayan mountain series. This is the expected, ये आप कह सकते हैं कि this is a expected question for this mains also, क्योंकि अभी रिसेंट में क्या है कि नॉर्थ ईस्ट ऑफ इंडिया में अर्थक्वेक्स uh, जो है रिपोर्ट किए गए थे और उस अर्थक्वेक के लिए अगेन हमें नई फॉल्ट जाननी थी, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉल्ट थी हमारे लिए, और वही चीज़ आपको यहाँ पर लिखना भी होगा। कैसे लिखेंगे सोचिए दिमाग में, कैसे लिख सकते हैं आप। Again this is a very good question and one second let me introduce. Okay चलिए यहाँ पर आप क्या करेंगे, आपको पता होना चाहिए कि पहले फॉल्ट्स को आप डिफाइन कर दीजिए। Okay let me again introduce this. Step one में आप क्या करेंगे, स्टेप वन में आपको आइडेंटिफाई करना है। आइडेंटिफाई आप कर लिए हैं कि हाँ ठीक है, यहाँ पर फॉल्ट के बारे में बातें करनी है। सेकंड आप आ जाएँगे स्टेप टू में। स्टेप टू में आपको कंटेंट डेवलप करना है, तो कंटेंट के लिए you have faults. अब फॉल्ट में आपको पता है कि हमारे पास M C T main, one second यार, M C T main central thrust, इसके अलावा M B T main boundary thrust, H F F ये हमारे पास हिमालयन फ्रंट फॉल्ट, ये हमारे पास तीन मेन इंपॉर्टेंट फॉल्ट्स हैं। लेकिन ये तीनों के तीनों नॉर्दर्न साइड में है, या फिर कह दीजिए ये नॉर्थ वेस्टर्न साइड में है। नॉर्थ ईस्ट साइड में कोई फॉल्ट नहीं है क्या? It is there, और ये जनरली आपको बुक्स में नहीं मिल पाता है, इसी वजह से इसका आंसर भी लोग नहीं दे पाते हैं। नॉर्थ ईस्ट साइड में भी आपको दो फॉल्ट मिलती हैं। एक फॉल्ट का नाम है Churachandpur, this is C H U R Chandpur fault, and second fault is Mat fault. ये दोनों फॉल्ट नॉर्थ ईस्ट में है और काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉल्ट्स हैं। इसके बीच में कुछ माइनर फॉल्ट्स भी आते हैं, बट ये हमारा एरिया ऑफ कंसर्न नहीं है। हमारा एरिया ऑफ कंसर्न केवल और केवल यही इतना है। So we have faults and we have content, now we have to package. कैसे करेंगे? अगेन आप इंट्रोडक्शन में आप लिखेंगे, इंट्रोडक्शन में आप बताएँगे फॉल्ट्स के बारे में, फॉल्ट को आप डिफाइन कर देंगे, टाइप ऑफ फॉल्ट के बारे में बताएँगे, type of faults, we have three type of fault. एक होती है जिसे बोला जाता है स्ट्राइक डिप फॉल्ट, सेकंड जो होती है उसको रिवर्स फॉल्ट बोला जाता है, this is reverse fault, और तीसरी होती है जो नॉर्मल फॉल्ट होती है, this is normal fault. अब आप आ जाएँगे हिमालयाज में। हिमालयाज के लिए अगेन आप एक फ्लो चार्ट बनाएँगे, फ्लो चार्ट, और इस फ्लो चार्ट में बेसिकली डेवलपमेंट ऑफ हिमालय को दिखाएँगे। This is development of Himalaya.
किस तरीके से डेवलपमेंट हो रही है। इनफैक्ट मैं ये कहूँगा कि जियोलॉजिकल टाइम स्केल के बारे में आपको यहाँ पर बताना है, जियोलॉजिकल टाइम स्केल, क्लियर। इसके बाद से आप आगे बढ़ेंगे and you will draw a diagram. कैसे डायग्राम ड्रॉ करेंगे? तीन तरीके का आपको अपना माउंटेन बना देना है। ओके, सो तीन तरीके में आपके आ जाएंगे, दिस इज ग्रेटर हिमालय, ठीक है, फिर उसके बाद से मिडिल हिमालय, देन उसके बाद से जो हमारी इनर हिमालय है या शिवालिक्स हैं। यहाँ पर आप बता देंगे कि यहाँ पर जो है, दिस इज हरिद्वार यहाँ पर, ठीक है, या प्लेन आप बोल सकते हैं, दिस इज प्लेन। ओके, यहाँ पर आप आ जाइए तो ये एच एफ एफ है, Himalayan front fault, this is M B T and then M C T. ये आपने जो बनाया ये बेसिकली इस एरिया का है, इस एरिया के हैं, ठीक। अब यहाँ पर आप आ जाएंगे तो यहाँ आपकी नॉर्थ ईस्ट में भी है and there is again a fault and this fault is known as जो आपकी चुरचांदपुर फॉल्ट है एंड then मैट फॉल्ट है। यहाँ पर आप दोनों को अगेन ये, आ, ये भी मैप आप बनाएंगे, ये भी आप मैप बनाएंगे, मतलब कि आप दोनों ही डायग्राम बनाएंगे और फिर उसके बाद से इन फॉल्ट्स को डिस्कस कर देंगे कि जैसे ग्रेटर और इनर मिडिल के बीच में है, मिडिल और इनर के बीच में है, और इनर के बाद फिर ये प्लेन एरिया के बीच में है। आप बता देंगे कि तीनों तीनों जो फॉल्ट्स हैं they are normal type of faults and then again discuss all the things which is there in the content. तो मेन चीज़ जो आपको बतानी थी वो यही बतानी थी और यहाँ पर कंक्लूजन में आप लिख सकते हैं कि these faults are again a point of research because, uh, the geological condition of Himalaya is under research and, uh, we are getting more and more earthquakes and other phenomena through which we are getting the content for new research area for the Himalayan faults. Clear? तो इस तरीके से आप इस पूरे के पूरे आंसर को लिख सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, बट ये है कि आपको थोड़ी सी यहाँ पर रिसर्च करने की ज़रूरत थी। You have to connect with the research. तो इस तरीके के सारे क्वेश्चन ही आप लोग जितने भी कराए गए हैं आप इसे लिख करके recognition I S at gmail dot com पर भेज सकते हैं। इसके अलावा अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो you can reach us by using these modes. एक छोटी सी नोट है, प्लीज़ डू नॉट कॉल और do not try to call and do not WhatsApp. बहुत ही ज़्यादा अर्जेंट हो then only please call, otherwise काफ़ी काफ़ी कॉल्स आ जाते हैं जिसके कारण से प्रॉब्लम हो जाती है। आप ईमेल करिए, ईमेल पर भी आपको सेम इन्फॉर्मेशन सब कुछ बताया जाएगा, इन ए कन्वीनियंट मैनर होगा। हो सकता है फ़ोन कॉल्स आपकी रिसीव ना हो, but certainly your email will be answered. So important thing is to use these modes only and that is also preferred. अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप इन चैनल्स का यूज़ करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.